एक बार एक गधे और एक चीता में बहस चिर जाती है बहस बहुत ही मामूली बात पढ़ती चीता कहता है कि खास हरी रंकी होती है लेकिन वही पर गधा चिलाता है कि खास नीले रंकी होती है इन दोनों की बहस बढ़ते ही जा रही थी तो दोनों जंगल के राजा शेर के पास जाते हैं शेर अभी अपने दूसरे जानवरों के साथ उनकी समस्याओं का हल कर रहा था क्योंकि वो जंगल का राजा दो था फिर ये दोनों शेर के पास जाते हैं और अपनी समस्याओं उताते हैं गदा कहता है इसको लगता है कि खास हरे रंकी होती है, जब कि मैं तो उन्हें नीला देख सकता हूँ फिर शेर कहता है क्यों रे चीता, तो इससे बहस कर रहा है, उधास हरी है या हीली फिर गदा बात को टोक्ते होए कहता है, महराज आप इसे 6 महिने का डंड दे दीजिए फिर शेर उसे 6 महिने के लिए चीता को डंड दिट कर देता है, कहता है, उसे तौरावास में ले जाओ 6 महिने के लिए जब ये सुनता है, तो गदा हसते हुए वए वास से निकल पढ़ता है, फिर चीता पारावास में जाते वब, शेर से पूछता है, लेकिन महाराज घास तो हडी ही होती है, शेर हसता है, और कहता है, मैं तुझे इस बात के लिए डंडिट नहीं कर रहा, इग घास हरी होती है लेकिन इस बात के लिए डंडिट कर रहा हूं कि तुझ जैसा गुद्धी जीवी जानवर एक गधे से बहस कर रहा है अपना भमूल्य समे तुझ गधे में वह टीट कर रहा है इसलिए मैं तुझे सबक सिखाने के लिए 6 महिने के लिए